किसान भाइयों, आप तो धान में यूरिया का उपयोग किए होंगे या कोई भी उर्वरक का उपयोग किए होंगे, वो कितने मात्रा में करना चाहिए, कितना लॉयल होता है, ये सब बारे में हम बताएँगे। पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा। मैं ये धान का 120 से कम दिनों का फसल में बताऊँगा। आपके क्षेत्र में ये भी सब कोई एक बार यूज करना है, जो मैं बताऊँगा उतना ही यूज करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि इतना ही आपके लिए लॉयल रहता है। अगर ज़्यादा कीजिएगा तो फिर उससे कैंसर के जैसे बीमारी, घातक बीमारी आ जाती है खेत में, और खेत को भी ख़राब करने लगते हैं और जो खाते हैं उसे भी ख़राब कर देते हैं। ये सब अगर आप अगर मिट्टी का जांच करवा रहे हैं तो बहुत अच्छा होता है, क्योंकि मिट्टी के जांच के बाद ये पता चल जाता है जो मिट्टी में कितना परसेंट क्या चाहिए, उस हिसाब से आप देते हैं। लेकिन कहीं कहीं जांच नहीं हो पाता है, उसके लिए मैं ये वीडियो बनाना पड़ रहा है, क्योंकि जांच जहाँ नहीं होता है वहाँ बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना पर करना पड़ता है। क्योंकि अगर कोई भी फसल है उसमें जांच अगर उस समय मिट्टी का हो जाए, लेकिन मिट्टी का जांच कहीं दूर जाना पड़े, ऐसे तो सरकार द्वारा ये की गई है कि सभी जगह मिट्टी का जांच का कृषि वैज्ञानिक को कह दिया गया है, जांच कर देते हैं फ्री में, लेकिन वो लोग भी लेट लगाते हैं। इसलिए हम जो भी विधि बता रहे हैं उतना ही यूरिया और डीएपी और खाद का प्रयोग कीजिएगा। देखिए आपका फसल बहुत अच्छा लहलाएगा। कोई इसमें से एक ही उपयोग कीजिएगा, मैं तीन चार रंग का बताऊंगा, जिसमें से आपको जो एक सच सुविधा लगे वही उर्वरक का उपयोग कीजिएगा। अगर कोई नहीं सुविधा लगे तो वो नहीं उपयोग कीजिएगा। अगर आपके क्षेत्र में कभी यूरिया का कमी आ जाता है तो वो दूसरा उर्वरक उपयोग कर सकते हैं। मैं जो वीडियो में बताऊंगा आप पूरा आप नोट कर लीजिएगा। अगर यूरिया नहीं मिलता है या इसे लाइक कर लीजिएगा, और लाइक में आपका सेव रहता है तो वहाँ जाके सेव रहेगा आपके चैनल में, और वो ही आप देख सकते हैं। उससे पहले मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें। ऐसे तो ये धान रोपाई का बहुत अच्छा साधन होता है। आप कोई आदमी रोपाई विधि से करते हैं, कोई आदमी इसे ऐसे ही कर देते हैं जैसे वो खेती के विधि से। तो इसके लिए पहले रोपाई विधि वाला के लिए है और अलग से उसका बन, वीडियो बना देंगे। और रोपाई विधि में अगर यूरिया का 16 किलो मात्रा ये हम प्रति एकड़ के दर से बताऊंगा, आप इसे गुना कर लीजिएगा। वो यूरिया 16 किलोग्राम आपको चाहिए, डीएपी 28 किलोग्राम चाहिए, एमओपी 11 किलोग्राम चाहिए, जिंक सल्फेट की बात करें तो 10 किलोग्राम चाहिए। और रोपाई के 25 से 30 दिन बाद यूरिया 40 से 45, यूरिया 30 किलो रोपाई से 30 दिन तीस दिन बाद 30 किलो यूरिया उपयोग कर दीजिएगा। 40 से 45 दिन बाद फिर 30 किलो यूरिया उपयोग कर दीजिएगा और 12 किलो एमओपी भी उपयोग कर दीजिएगा। उसके बाद देखिएगा अगर ये नहीं मिला है तो आप रोपाई रोपाई के समय की बात करें तो रोपाई के समय अगला मैं विधि बता रहा हूँ, एन पी के बारह बत्तीस सोलह जो है वो चालीस किलोग्राम उपयोग कीजिएगा, यूरिया सोलह किलोग्राम उपयोग कीजिएगा और जिंक सल्फेट दस किलोग्राम, रोपाई के पच्चीस दिन बाद तीस किलोग्राम यूरिया, चालीस से पैंतालीस दिन बाद तीस किलोग्राम फिर यूरिया और बारह किलोग्राम एम ओ पी उपयोग कीजिएगा। ये बहुत अच्छा होता है। ये धान के रोपाई में अगर नहीं मिल रहा है यूरिया या कोई चीज़ नहीं मिल रहा है, फिर अगला फिर मतलब उर्वरक की बात करें तो इसमें से कोई एक उर्वरक उपयोग कीजिएगा। इसमें आप एन पी के बारह बत्तीस बीस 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 जीरो जीरो तेरह आप पैंसठ किलोग्राम उपयोग कीजिएगा, ये अलग आता है। और ग्यारह किलोग्राम एम ओ पी उपयोग कीजिएगा, दस किलोग्राम की जिंक सल्फेट उपयोग कीजिएगा। रोपाई के पच्चीस दिन बाद यूरिया तीस किलोग्राम उपयोग कीजिएगा, पैंतालीस दिन बाद तीस किलो यूरिया कीजिएगा और ग्यारह किलो एम ओ पी उपयोग कर दीजिएगा। अगर अगला फिर मतलब विधि की बात करें तो एन पी के चौदह पैंतीस चौदह आपको सैंतीस किलोग्राम उपयोग करना है और सोलह किलोग्राम यूरिया, दस किलोग्राम जिंक सल्फेट, पच्चीस से तीस, पच्चीस से तीस दिन के बीच में आपको तीस किलोग्राम यूरिया उपयोग करना है। चालीस से पैंतालीस से पचास दिन में तीस किलोग्राम फिर यूरिया उपयोग करना है और पंद्रह किलोग्राम एम ओ पी उपयोग करना है। ये आपके लिए बहुत लॉयल रहेगा। इतना ही आपको कोई भी ना कोई एक मिल ही जाएगा, वही उपयोग कर सकते हैं। और फिर अलग से एक वीडियो बना देंगे जिसमें आपको बताएंगे जो कैसे दूसरा चीज़ उपयोग करके बुआई के समय ये 120 दिन से कम वाली फसल के लिए मैं बताया हूँ। अलग से कल वीडियो एक ले आएंगे। अगर मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब।